तो अब ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं इस बच्चे को हैंड फीड कराके बचा ले जाओं ये बच्चा भूका लग रहा है और अब इसके फीडिंग का भी टाइम हो गया है तो चलिए अब इसे फीडिंग कराते हैं मैं हर दो घंटे पे इसकी इसी तरीके से फीड बना के इसको फीड कराता हूँ पहले जब ये मेरे पास आया था था भी बहुत जाजा कमजोर था और फीडिंग कराता है